Hello friends, welcome to Quant Study. Quant Study में आप सबका स्वागत है। आज हम चैप्टर जो करने जा रहे हैं उसका नाम है RATIO PROPORTION, और ये चैप्टर हमारे मैथ्स का काफ़ी इंपॉर्टेंट चैप्टर है क्योंकि RATIO PROPORTION, परसेंटेज, एवरेज, इन तीन चैप्टर के बेस पे डीआई आती है जो सीधा सीधा 10 से 15 मार्क्स की होती है। उसके अलावा RATIO PROPORTION चैप्टर की हेल्प से आप एजिस चैप्टर को भी कवर करते हो। तो एजिस, पार्टनरशिप, RATIO PROPORTION तीन ऐसे चैप्टर हैं जो पूरे पूरे RATIO PROPORTION के कंसेप्ट पे डिपेंड है। उसके अलावा डीआई जो है 10 से 15 मार्क्स की वो भी RATIO PROPORTION चैप्टर पे आती है। तो ये चैप्टर जो मैंने आपको करवा रहा हूँ ये हमारी मैथ्स के स्कोर को इंक्रीज़ करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करते हैं। तो इन चैप्टर्स को ध्यान से पढ़िएगा, एक एक कंसेप्ट को अच्छे से पढ़िएगा, नहीं समझ आता है दोबारा वीडियो देखिएगा, कमेंट सेक्शन में पोस्ट कीजिएगा क्या सब चीज़ समझ नहीं आ रही है, हर चीज़ एक्सप्लेन की जाएगी। ठीक है, इन चैप्टर्स को बिल्कुल भी लाइटली मत लीजिएगा क्योंकि ये चैप्टर्स आपके मैथ्स की सेक्शन क्लियर करवाने में बहुत हेल्प करेंगे। तो शुरू करते हैं।
शुरू करने से पहले मैं चाहूँगा कि आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। इसके अलावा हम Facebook और INSTAGRAM पर भी एक्टिव हैं। ये रहे आपकी स्क्रीन पर उनके डायरेक्ट लिंक्स।
आज का जो हमारा टॉपिक है RATIO PROPORTION का, सबसे पहले मैं आपको उसकी इंट्रोडक्शन दे देता हूँ। रेशियो क्या चीज़ होती है? रेशियो वो है जो दो नंबर के बीच में एक रिलेशन बताती है, उनका कंपैरिजन बताती है। एक ब-, बड़ा नंबर हो सकता है, एक छोटा नंबर हो सकता है, उनके बीच में वो एक रिलेशन बनाती है। ठीक है, अब वो जो दो नंबर हैं, वो दो जो, अ, वैल्यूज़ हैं वो एक ही पैरामीटर की होनी चाहिए। फॉर एग्जाम्पल, ये एग्जाम्पल है number of boys in classes 20% more than girls. देखिए यहाँ पे बात चल रही है बॉयज़ और गर्ल्स की, पर यहाँ पे सिमिलर पैरामीटर क्या है, उनकी पॉपुलेशन की बात कर रहे हैं कि एक क्लास में कितने लड़के हैं कितनी लड़की हैं। तो लड़के जो है वो 20% है लड़कियों से ज़्यादा। गर्ल्स लिखे हम, गर्ल्स को हमने 100 की वैल्यू दी, बॉयज़ को, बॉयज़ आगे 120 क्योंकि बॉयज़ 20% ज़्यादा हैं, गर्ल्स और बॉयज़ की रेशियो आ गई फाइव इज टू सिक्स। वैसे ही एक और एग्जाम्पल है number of students in school is 20% more than teachers. अब यहाँ पे टीचर और स्टूडेंट्स हैं, पर पैरामीटर क्या है दोनों के बीच में, सिमिलरिटी क्या है, वो है पॉपुलेशन की, कि बताया गया है कि स्टूडेंट्स जो हैं वो 20% ज़्यादा हैं टीचर से। वही चीज़ है, वो रेशियो जो है फाइव इज टू सिक्स ही आएगी, बस नाम चेंज हुआ है, बाकी पैरामीटर सेम ही रहे हैं। तो आज का हमारा सबसे पहला कंसेप्ट है कि एक परसेंटेज को हम डायरेक्टली रेशियो में कैसे कन्वर्ट कर लें। आप हर बार 100 लोगे, फिर अगर उसमें इंक्रीज़ करने को इंक्रीज़ करोगे, फिर डिक्रीज़ करोगे, फिर उसको रिड्यूस करोगे रेशियो में, तो ये 1-2 सेकंड आपके ले ही जाएँगे। तो उससे बेटर है हम सीधा ही उनको कन्वर्ट कर लें। आपको याद होगा कि परसेंटेज के फर्स्ट लेक्चर में मैंने आपको परसेंटेज को डायरेक्ट फ्रैक्शन वैल्यूज़ में कन्वर्ट करना सिखाया था। अ, सिखाया नहीं था, एक्चुअली लर्न करने को कहा था। अगर आपने लर्न किया तो आपके लिए ये वीडियो आसान हो जाएगी।
अब इन्होंने यहाँ पे तीन क्वेश्चन, तीन मैंने आपको नंबर्स दिए हैं, तीन स्टेटमेंट्स दिए हैं, जिसकी हेल्प से मैं आपको ये पूरा कंसेप्ट मोर और लेस के साथ समझा दूंगा। ठीक है, पहली स्टेटमेंट है A is twenty five, twenty five percent of B, second statement है A is twenty five percent more than B, और थर्ड स्टेटमेंट है A is twenty five percent less than B. तो चलिए देखते हैं इसका सोल्यूशन क्या होगा। सबसे पहले हमें चीज़ पता है कि 25% क्या होगी, वन बाई फोर के बराबर होगी। अब ये वन बाई फोर ऊपर वाली टर्म होती है न्यूमिनेटर, नीचे वाली होती है डिनोमिनेटर, और इसी के कॉम्बिनेशन को हम कहते हैं फ्रैक्शन। ये चीज़ हम परसेंटेज चैप्टर में डिस्कस कर चुके हैं। अब इस वन बाई फोर का मतलब क्या है? इस वन बाई फोर का मतलब है जो नीचे वाली वैल्यू होती है ना, जो जिसे हम डिनोमिनेटर कहते हैं, उसकी ना हम अलग-अलग उसको असाइन कर सकते हैं क्वेश्चन की नीड के हिसाब से। जैसे कि ये जो नीचे वाली, अ, वैल्यू है डिनोमिनेटर, ये हमें हमारे हमेशा हमें क्वेश्चन को स्टार्ट करने में हेल्प करती है। इस डिनोमिनेटर को हम टोटल वैल्यू भी मान सकते हैं, या फिर इस डिनोमिनेटर को हम जो इस, जिस नंबर के साथ, जिस वैल्यू के साथ हमारे कंपेयर किया जा रहा है वो भी मान सकते हैं। इस, इस क्वेश्चन, इस वैल्यू से हमें, इस डिनोमिनेटर से हमें क्वेश्चन का स्टार्ट मिल जाता है और आगे की कंजर-, हम जो अजम्पशंस है वो सारी इसी के बेसिस पर करते हैं। अब हमें पता है कि वन बाई फोर दिया हुआ है, तो अ, मैंने यहाँ पे देख-, देखिए लिखा है value to which comparison is done, यानी कि जिसके साथ कंपैरिजन किया जा रहा है। जैसा कि हमारे क्वेश्चन में था कि A is twenty five percent of B, यानी ए का कंपैरिजन हो रहा है बी के साथ और बोला गया है कि ए जो है बी का सिर्फ 25% ही है। तो हम क्या करेंगे, नीचे वाली जो टर्म है उसको हम बी मान लेंगे क्योंकि ए का कंपैरिजन बी के साथ हो रहा है, तो बी की वैल्यू हो जाएगी 4। अब उन्होंने कहा है कि ए जो है वो बी का सिर्फ 25% है, तो यानी जो ऊपर वाली टर्म होगी वो हम दे देंगे ए को। आप ऐसे भी करके देख सकते हैं, अ, 4 का 25% हमेशा 1 ही आता है, तो अगर बी की वैल्यू 4 यूनिट्स है तो ए की वैल्यू हो जाएगी 1 यूनिट्स। यही, यही आंसर होगा A is 25% of B. Next part पे आते हैं जो कि है second part, A is 25% more than B. अब यहाँ पे मोर की बात हुई है, ठीक है, तो यही वही आगे 25% की वैल्यू होगी वन बाई फोर। किसका कंपैरिजन हुआ है, ए का कंपैरिजन हुआ है, किसके साथ हुआ है, बी के साथ, तो डिनोमिनेटर क्या आएगा, बी, जिसके साथ कंपैरिजन हुआ है। अब उन्होंने कहा है 25% जो है वो ज़्यादा है, वो अब 25% है नहीं है, तो आपको पता है 4 का 25% तो 1 ही रहेगा, तो ऊपर वाली टर्म जो है हमें उसके साथ खेलना है। अब जो ए है वो क्या है, वो 4 से 1 ज़्यादा है, ए जो है 25% ज़्यादा है बी से, तो ए जो है 1 ज़्यादा है 4 से, तो ए की वैल्यू क्या आ गई 5, तो ए और बी की रेशियो क्या आ गई five is to four. Next part देखते हैं, A is 25% less than B, same है पिछले पार्ट की तरह, बस हम इस बार ऐड करने के बजाय सब्ट्रैक्ट करेंगे। ए को कंपेयर किया जा रहा है बी के साथ, तो डिनोमिनेटर क्या होता है, जिसके साथ कंपेयर किया जाता है, तो बी की वैल्यू आ गई 4, ए जो है 25% कम है बी से, तो यानी कि ए जो है वो 1 यूनिट कम है 4 यूनिट से, तो ए की वैल्यू क्या आ जाएगी 3 यूनिट, तो ए और बी की रेशियो क्या आ जाएगी थ्री is to four.
अब ये आया हमारा नेक्स्ट कंसेप्ट। इसमें मल्टीपल रेशियोज को हम सिंगल रेशियो में कन्वर्ट करना सीखेंगे, ठीक है। सबसे पहला क्वेश्चन आ गया, if A is to B is equals to five is to six and B is to C is equals to nine is to eleven, then what is A is to B is to C. अब ये वाले क्वेश्चन हम कैसे कर सकते हैं, कैसे करते हैं, हमें दिख रहा है कि पहली रेशियो है ए इज टू बी की और दूसरी रेशियो है बी इज टू सी की। अब अगर हमें इन तीनों को जोड़ना है तो हमें इन दोनों, इन तीन दोनों रेशियोज़ को जोड़ना है तो हमें इसके बीच में एक कॉमन पॉइंट भी पता होना चाहिए। हम इन रेशियोज़ में देख सकते हैं कि बी वो जो है, बी अल्फ़ाबेट जो है वो कॉमन पॉइंट है। तो हम क्या करेंगे, बी की वैल्यूज़ लिख लेंगे नीचे। बी की वैल्यू पहले वाली रेशियो में दी गई है सिक्स और दूसरी वाली रेशियो में दी गई है नाइन। अब हम क्या करेंगे, एक ऐसा नंबर देखेंगे जो सिक्स और नाइन दोनों के टेबल में आता हो। तो सिक्स और नाइन दोनों के टेबल में आता है एटीन, ठीक है। अब हम क्या करेंगे कि ये पहली वाली रेशियो जो ए इज टू बी है उसमें हम उस, उस रेशियो को हम उस नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे कि जो हमारा सिक्स है पहली वाली रेशियो में वो एटीन बन जाए। तो क्या करेंगे हम ए इज टू बी को अगर हम थ्री से मल्टीप्लाई करें तो सिक्स जो है वो एटीन बन जाएगा। उसी के साथ साथ हमारा जो ए है यानी कि जो फाइव है वो बन जाएगा फिफ्टीन। तो पहली रेशियो को ए इज टू बी को थ्री से मल्टीप्लाई करने के बाद अब हमारे पास आ गया ए इज टू बी आ गई हमारे पास वैल्यू फिफ्टीन इज टू एटीन, ठीक है। अब दूसरी रेशियो है, दूसरी रेशियो में बी इज टू सी दिया हुआ है, बी की वैल्यू, बी की वैल्यू तो नहीं है वैसे, बी को नाइन दिया गया है, सी को इलेवन दिया गया है, यानी सी अगर इलेवन यूनिट है तो बी नाइन यूनिट है, इसे भी हमें एटीन बनाना है। तो हम कैसे बनाएंगे, टू से मल्टीप्लाई करके। तो हमारे पास बी यहाँ पे भी टू से मल्टीप्लाई होकर एटीन आ जाएगा, सी आ जाएगा हमारे पास ट्वेंटी टू। अब हमारा बी जो है वो कॉमन हो चुका है, अब हम ए बी सी को एक रेशियो में डाल सकते हैं। तो ए की वैल्यू क्या आई थी हमारी फिफ्टीन, बी की आई एटीन, सी की आई ट्वेंटी टू। तो A is to B is to C क्या हो गया, fifteen is to eighteen is to twenty two. वैसा ही रहा सेकंड क्वेश्चन, ये भी क्वेश्चन सिमिलर ही है। अब इसमें क्या है, ए इज टू बी हमें दिया गया है फाइव इज टू सिक्स, ठीक है, और बी इज टू सी हमें दिया गया है seven is to nine. Common point क्या है, बी ही है। पहली वाली रेशियो में बी की वैल्यू सिक्स है, दूसरी वाली रेशियो में बी की वैल्यू सेवन है। अब सिक्स और सेवन में एक, अ, हमें ऐसा नंबर ढूंढना है जो सिक्स और सेवन दोनों के टेबल में आएगा। तो ये वो नंबर तो भाई इनको मल्टीप्लाई करने से ही आएगा। तो सिक्स सेवन का क्या होता है, फोर्टी टू होता है, ठीक है। अब हमें पहले वाली रेशियो में बी को फोर्टी टू बनाना है जो कि है सिक्स, उसको हम सेवन से मल्टीप्लाई कर देंगे तो बी फोर्टी टू बन जाएगा। वैसे ही दूसरी वाली रेशियो में बी है सेवन, अगर उसको हम सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो फोर्टी टू बन जाएगा। पहली वाली रेशियो में सेवन से मल्टीप्लाई करने के बाद ए आ जाएगा हमारे पास थर्टी फाइव, बी आ जाएगा हमारे पास फोर्टी टू, ठीक है। दूसरी वाली रेशियो को सिक्स से मल्टीप्लाई करने पे बी हमारे पास फोर्टी टू ही आएगा और सी हमारे पास हो जाएगा फिफ्टी फोर, ठीक है। और यही होगा हमारा final answer, A is to B is to C आ जाएगा thirty five is to forty two is to fifty four.
ये रहा third question, if A is to B है हमारे पास फाइव इज टू सिक्स और बी इज टू सी है हमारे पास सिक्स इज टू इलेवन। अब कॉमन पॉइंट क्या है, बी है। और एक चीज़ देखिए, कॉमन पॉइंट तो हमारा पहले ही मैच कर गया, क्वेश्चन शुरू करते ही मैच कर गया, तो हमारी A is to B is to C की वैल्यू क्या हो गई, सीधा सीधा five is to six is to eleven. था ना आसान पार्ट, ऐसे आसान पार्ट आ सकते हैं पेपर में, ध्यान रखना, ठीक है। अब आते हैं हमारे फोर्थ क्वेश्चन पे। ए इज टू बी है हमारे पास five is to six, B is to C है हमारे पास ट्वेल्व इज टू इलेवन, फिर वही बी ही कॉमन पॉइंट है। अच्छा, पहली रेशियो में बी की वैल्यू है सिक्स, दूसरी रेशियो में बी की वैल्यू है ट्वेल्व, यानी हमें दोनों इक्वेशन को किसी नंबर से मल्टीप्लाई करने की जरूरत नहीं है। अगर हम पहली इक्वेशन को टू से मल्टीप्लाई कर दे तो बी हमारा ट्वेल्व बन जाएगा, बिल्कुल बन जाएगा। तो हम पहली इक्वेशन में टू से मल्टीप्लाई करने पे हमारा ए आ गया टेन, बी आ गया ट्वेल्व, और दूसरी रेश-, दूसरी रेशियो में जो बी तो ऑलरेडी ट्वेल्व ही था, तो हम सी की वैल्यू एज इट इज़ लिख देंगे, सी आ गया इलेवन। तो A is to B is to C आ गया हमारे पास ten is to twelve is to eleven. अब ये हमने देखा A is to B is to C, अभी तक सिर्फ तीन अल्फ़ाबेट्स थे, अब हो सकता है चार अल्फ़ाबेट्स आ जाएं, ए बी सी डी। अब ऐसे क्वेश्चंस को कैसे करना है, सबसे पहले आ गया if A is A is to B is equals to two is to three and B is to C is equals to four is to five and C is to D is equals to six is to seven. तो हमें ए बी सी डी के बीच में रेशियो बनानी है। अब काफ़ी लेंथी हो गया, अगर हम पिछले मेथड के हिसाब से करें, पहले A is to B is to C निकालेंगे, फिर उस A is to B is to C और सी इज टू डी में सी को कॉमन पॉइंट लेके बनाएंगे, फिर पूरी मल्टीप्लिकेशन करने में बहुत लंबा हो जाएगा। अब मैं आपको एक इसे सीधा सीधा करने का एक ट्रिक बताता हूँ। देखिए, इन रेशियोज को हम ऐसे लिख देंगे, ए इज टू बी लिखा उसके सामने लिखा, बी इज टू सी लिखा उसके सामने उसकी वैल्यूज़, सी इज टू डी उसके सामने उसकी वैल्यूज़। अब देखिए सबसे पहला अल्फ़ाबेट क्या है, सबसे पहला अल्फ़ाबेट है ए। तो हम क्या करेंगे, जो इन जो तीन रेशियोज हैं इसके जो पहले पहले वाले नंबर हैं यानी कि टू फोर सिक्स, इनको मल्टीप्लाई कर देंगे। टू फोर सिक्स को मल्टीप्लाई करने के बाद क्या आएगा, सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर और ट्वेंटी फोर टू ज़ा फोर्टी, ट्वेंटी फोर टू ज़ा फोर्टी एट, बिल्कुल। तो ए की वैल्यू आ गई फोर्टी एट, बिल्कुल। अब नेक्स्ट देखिए, अब आपको बी को देखना है। ए इज टू बी में आपको बी दिख रहा है, बी इज टू सी में आपको बी दिख रहा है, सी इज टू डी में आपको बी नहीं दिख रहा। अब मैं आगे बताऊंगा, पर रेशियोज जो है ना हमें तीनों यूज़ करके करनी है, ऐसा नहीं है कि हमें बी बी सिर्फ पहली दो रेशियोज में लिखना है तो हम तीसरी वाली इग्नोर कर देंगे। अब आपने क्या करना है, बी किस डायरेक्शन में दिख रहा है, ये देख रहे हो डायगनली बी दिख रहा है। हम रेशियोज में भी पहले डायगनली उन्हीं दो नंबर्स को मल्टीप्लाई कर लेंगे, यानी फोर और थ्री को मल्टीप्लाई किया हमारे पास ट्वेल्व आ गया। अब नीचे आएंगे, सी इज टू डी में से भी हमें एक नंबर लेना है। अब सेकंड वाले बी के नीचे जो एग्जैक्टली नंबर दिख रहा है, यानी कि फोर के नीचे जो नंबर आ रहा है सिक्स, हम उसे मल्टीप्लाई करेंगे जो हमने पहले दो नंबर का प्रोडक्ट किया उससे, यानी कि ट्वेल्व से हम सिक्स मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा फोर्टी एट।
ओ सॉरी सेवेंटी टू, ट्वेल्व सिक्स ज़ा सेवेंटी टू, गलती से मैंने फोर्टी एट बोल दिया, ट्वेल्व सिक्स ज़ा सेवेंटी टू। तो बी की वैल्यू आ गई सेवेंटी टू यूनिट्स। अब हम सी को देखेंगे, सी कहाँ दिख रहा है आपको, एक सेकंड वाली रेशियो में और एक थर्ड वाली रेशियो में डायगनली दिख रहा है। वैसे ही डायगनली नंबर हम लेंगे, सिक्स फाइव ज़ा थर्टी तो आ गया हमारे पास एक नंबर। अब जो सबसे टॉप वाली, अ, इक्वेशन, जो टॉप वाली रेशियो है, जो सेकंड वाला जो है, सेकंड वाली रेशियो है, उसमें सी के ऊपर जो एग्जैक्टली वैल्यू आ रही है, यानी फाइव के ऊपर जो एग्जैक्टली वैल्यू आई है, हम टॉप वाली रेशियो में से वो वाली वैल्यू लेंगे। यानी सिक्स इंटू फाइव से थर्टी हमने किया हुआ था, ठीक है। अब हमने स-, फाइव के ऊपर आ रहा है थ्री, उसको हम जब थर्टी से मल्टीप्लाई करेंगे हमारे पास आ जाएगी वैल्यू नाइन्टी। सी की वैल्यू आ गई हमारे पास नाइन्टी यूनिट्स। अब आई डी की बारी। मैंने आपको सबसे स्टार्टिंग ये आंसर स्टार्ट करते ही बताया था कि ए जो है सबसे फर्स्ट डिजिट है, फर्स्ट अल्फ़ाबेट है सॉरी, और डी जो है सबसे लास्ट अल्फ़ाबेट है। तो ए के लिए अगर हमने फर्स्ट तीन नंबर रेशियोज के फर्स्ट तीन नंबर्स को मल्टीप्लाई किया था, तो हम डी के लिए वैसे ही रेशियो के लास्ट तीन मल्टी, अ, नंबर्स को मल्टीप्लाई करेंगे। सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव और थर्टी फाइव थ्री ज़ा वन हंड्रेड फाइव, जो कि मैंने यहाँ पे नीचे लिखा भी हुआ है। तो हमारे पास A is to B is to C आ गया forty eight is to seventy two is to ninety is to one zero five. अब आप एक चीज़ देखिए, A is to B is to C is to D में ये चार नंबर तो आ रहे हैं, पर कोई एक कॉमन नंबर है जिससे ये कट जाएंगे सारे? हाँ, थ्री है, हम इनको थ्री से काट सकते हैं। फोर्टी एट को आप थ्री से काटोगे तो आएगा सिक्सटीन, सेवेंटी टू को आप थ्री से काटोगे तो आएगा ट्वेंटी फोर, नाइन्टी को तो आप काटोगे तो सीधे सीधे थर्टी आ जाएगा, और वन ज़ीरो फाइव को काटोगे तो आएगा thirty five. Sixteen is to twenty four is to thirty is to thirty five is the reduced ratio of between A B C and D, और यही है हमारा आंसर। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आया हमारा, if A is to B is one is to two, B is to C है four is to five, C is to D है सेवन इज टू नाइन, तो ए बी सी डी की वैल्यू हमें निकालनी है। अब आपने देखा होगा कि पिछले क्वेश्चन को समझाते समझाते काफ़ी time लगा है, पर एक्चुअल में जब आप सॉल्व करने आओगे तो इतना time नहीं लगेगा। मैंने आपको समझाया है जिसकी वजह से ज़्यादा time लगा है। अब मैं ये क्वेश्चन आपको समझाऊंगा नहीं, मैं बस फटाफट ये क्वेश्चन करूंगा। हमारे पास आ गया है A is to B one by two, four by five, seven by nine. हम, मुझे पता है ए के लिए मुझे पहले पहले नंबर्स को, रेशो के पहले पहले नंबर्स को मल्टीप्लाई करना है, सेवन फोर से ट्वेंटी एट, ए की वैल्यू आ गई ट्वेंटी एट। मुझे ये भी पता है डी के लिए मुझे लास्ट लास्ट के नंबर को मल्टीप्लाई करना है, नाइन फाइव ज़ा फोर्टी फाइव, फोर्टी फाइव टू ज़ा नाइन्टी, डी की वैल्यू आ गई नाइन्टी। अब बी, मैं, मैंने आपको पिछले क्वेश्चन में कहा था कि लिखना रेशियोज और उनके सामने सामने उनकी वैल्यूज़ लिखना, ठीक है, पर मैं बिना इसे लिखे भी कर सकता हूँ। मुझे दिख रहा है कि पहले वाली टर्म में बी का जो है वो सेकंड पोजीशन पे आ रहा है, तो मैं पहले वाली टर्म का, पहले वाली रेशियो का टू ले लूँगा।
सेकंड में आ रहा है फर्स्ट पोजीशन पे, सेकंड वाले का लिया मैंने फोर, और मैंने बताया था सेकंड के जो बिल्कुल नीचे होगा, अगर सेकंड फर्स्ट पोजीशन पे, सेकंड वाली रेशियो फर्स्ट पोजीशन पे बी आ रहा है तो थर्ड में हम सी वाली सी वाली की वैल्यू लेंगे, यानी कि बी के नीचे जो एग्जैक्टली था वो था सेवन। ठीक है, two into four into seven हो गया हमारे पास, सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट, टू ज़ा फिफ्टी सिक्स, तो ये आ गया हमारे पास बी की वैल्यू आ गई फिफ्टी सिक्स। वैसे ही हम सी पे करेंगे, लास्ट रेशियो में सी आ रही है पहले, सेकंड लास्ट रेशियो में सी आ रहा है बाद में, तो सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव तो हमारे पास आ गया। अब हमने सेकंड इक्वेशन देखी, सी आ रहा है लास्ट में, तो फर्स्ट रेशियो का भी हम लास्ट वाला ही डिजिट लेंगे, यानी हम टू लेंगे, तो थर्टी फाइव टू से कितने हो जाएंगे सेवेंटी। ये आ गई हम इन चारों के बीच की रेशियो। अब एक कॉमन नंबर है जिससे कट सकता है क्योंकि ये सारे इवन नंबर है, तो हम इसको टू से काटेंगे, ट्वेंटी एट बन जाएगा हमारा फोर्टीन, फिफ्टी सिक्स बन जाएगा ट्वेंटी एट, सेवेंटी बन जाएगा थर्टी फाइव और नाइन्टी बन जाएगा फोर्टी फाइव। और यही है इनकी एग्जैक्ट रेशियो की value, A is to B is to C is to D is forty eight, twenty, fourteen, twenty eight, thirty five and forty five. अब आ गया हमारा नेक्स्ट टॉपिक। बहुत आसान है ये चीज़, आपको दिखने में लग रहा है कि ओह फ्रैक्शन वैल्यूज़ आ गई, कैसे सॉल्व करना है, कुछ नहीं करना। फ्रैक्शन वैल्यू हमें क्वेश्चन दिया हुआ है ए इज टू बी है one by two is to five by eight, इसकी नॉन फ्रैक्शन वैल्यू बतानी है हमें, ए और बी की नॉन फ्रैक्शन वैल्यू बतानी है। कुछ नहीं करना, हमें क्या करना है, इनको क्रॉस मल्टीप्लाई कर देना है, और जिस, जो जिस पोजीशन का न्यूमिनेटर है उन मल्टी इन जो क्रॉस मल्टीप्लिकेशन की वैल्यू न्यूमिनेटर वाली जगह बनेगी। जैसे ए इज टू बी में न्यूमिनेटर है, अगर हम ए को देखें तो वन बाई टू में न्यूमिनेटर है वन, तो जब हम वन को एट से क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो एट जो होगा पहली पोजीशन पे आएगा। वैसे ही फाइव को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो, तो टेन जो है सेकंड पोजीशन पे आएगा। तो ए इज टू बी आ गया हमारे पास एट इज टू टेन, जिसके आंसर होगा फोर इज टू फाइव। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया, ए इज टू बी है two by three is to five by eight, B is to C है seven by eight is to three by four. सबसे पहले हमने क्या किया, ए बी को क्रॉस मल्टीप्लाई कर दिया, हमारे पास आ गया एट टू ज़ा सिक्सटीन, सिक्सटीन पहले आएगा, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, फिफ्टीन बाद में आएगा, ए इज टू बी आ गया sixteen is to fifteen. Next step में हमने क्या किया, बी और सी को क्रॉस मल्टीप्लाई किया, जो कि हमारे पास आ गया सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट, एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर। इसको हम रिड्यूस कर सकते हैं क्योंकि दोनों इवन नंबर है। फोर्टीन इज टू ट्वेल्व हमारे पास आ गया बी इज टू सी की रेशियो। अब मैंने आपको बताया था क्या कॉमन पॉइंट क्या है, बी है, तो कॉमन पॉइंट हमें फिफ्टीन और फोर्टीन दिख रहे हैं, फिफ्टीन फोर्टीन को हम मल्टीप्लाई करेंगे। अब पहली इक्वेशन को हम फोर्टीन से मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है, और सेकंड इक्वेशन को हम फिफ्टी से मल्टीप्लाई, फिफ्टीन से मल्टीप्लाई करेंगे, तो हमारे पास आ जाएगा A is to B is to C sixteen. जब हमने इन इन इक्वेशंस को मल्टीप्लाई किया, आपको देखा तीनों इक्वेशंस में आपको एक एक इवन नंबर दिख रहा था, तो आपने इवन नंबर को रिड्यूस कर दिया टू से डिवाइड करके। अब आपके पास बचेगा रिड्यूस करने के बाद sixteen into seven, fifteen into seven, six into fifteen. इसको आप रिड्यूस और रिड्यूस नहीं कर सकते क्योंकि कोई कॉमन नंबर दिख नहीं रहा। तो A is to B is to C की रेशियो आ जाएगी एक सौ बारह इज टू एक सौ पाँच इज टू नब्बे।
इसी के साथ हमारा फर्स्ट पार्ट जो है RATIO PROPORTION का ख़त्म होता है। अब मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ, RATIO PROPORTION चैप्टर जो है हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर है, तो हम इसको काफ़ी सारे पार्ट्स में और अच्छे से समझेंगे, क्योंकि RATIO PROPORTION चैप्टर से ही हमारा एजीज चैप्टर निकलता है, पार्टनरशिप चैप्टर निकलता है, मिक्सचर एंड एलिगेशन चैप्टर निकलता है। तो ये चैप्टर हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इन बाकी तीन चैप्टर्स के नज़रिए से भी, और डीआई में RATIO PROPORTION और परसेंटेज का बहुत ज़्यादा यूज़ होता है। तो ये चैप्टर हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसका कोई भी लेक्चर मिस मत करना और जो भी पढ़ोगे ध्यान से पढ़ना। जो भी डाउट होंगे आप कमेंट सेक्शन में लिखिए, मैं आपके एक एक डाउट को पर्सनली क्लियर करूँगा। इसी के साथ हमारा फर्स्ट पार्ट ख़त्म होता है। आप हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को शेयर कीजिए। Thank you.